तो हेलो गाइस, एक न्यू फ्रेश वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बेस्ट thumbnail एडिटिंग ऐप के बारे में बताएंगे, इस ऐप को कैसे यूज करते हैं और इस ऐप को यूज करके कैसे प्रोफेशनल thumbnail एडिटिंग करते हैं वो जानने के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, वीडियो को मत स्किप करिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को आपको लाइक कर देना है और चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड पे नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके आपको ऑल कर देना है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो एप्लीकेशन का नाम है Add Text. तो इस ऐप का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सिंपली वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद इस ऐप को ओपन करना है। तो ओपन करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको गैलरी का ऑप्शन मिल जाता है। तो गैलरी से कोई भी फ़ोटो को ऐड करके एडिट करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा कलर का बैकग्राउंड मिल जाता है, सिंपली आपको बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको राइट साइड में टूल्स का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपको रिसाइज पे क्लिक कर देना है और इस ऑप्शन को आपको अनटिक कर देना है। और यहाँ पे आपको youtube thumbnails का साइज सोलह इस टू नाइन रेशो को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे फोटो ऐड करने के लिए आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको फोटो का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस फोटो को यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली इस पर क्लिक करोगे तो ब्लेंडिंग मोड ऑन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ओपेसिटी का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली यहाँ पे आपको ओपेसिटी कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको पोजीशन का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे आपको क्रॉपिंग का ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको शेप का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको शेप ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जाकर आप कोई भी शेप को सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टॉक का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको स्टॉक का कलर सिलेक्ट कर लेना है और इसको थोड़ा सा ज़्यादा कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ थ्री डॉट मिल जाएगा, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे भी आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली इस लेयर को आप लॉक कर सकते हो और यहाँ पे जाकर आप इस लेयर को डाउन भी कर सकते हो। उसके बाद फिर से आपको प्लस वाले आइकन पर टैप कर देना है और फिर से आपको फोटो में जाना है और गैलरी पे जाकर आपको इस मोबाइल फ्रेम को ऐड कर लेना है। उसके बाद इस ऑप्शन पे क्लिक करके इसका साइज को आपको थोड़ा सा ज़्यादा कर लेना है और यहाँ पे इसको ऐड कर देना है। उसके बाद इस सर्कल लेयर को आपको सिलेक्ट करना होगा और यहाँ पे आपको ओपेसिटी का ऑप्शन मिल जाता है, तो ओपेसिटी को थोड़ा सा कम कर लेना है कुछ इस टाइप से। उसके बाद यहाँ पे आपको टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा फॉन्ट मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको माई फॉन्ट का ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपली ऐड ऑप्शन पे जाके आप कस्टम फॉन्ट भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ से जाके आपको कलर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको हाईलाइट का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली कोई भी कलर को सिलेक्ट कर सकते हो और इस ऑप्शन को आपको फुल कर देना है और यहाँ पे आपका टेक्स्ट का बैकग्राउंड ऐड हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे आपको शैडो में जाना होगा, तो यहाँ से जाके आपको शैडो को ऐड कर लेना है और इसका साइज को थोड़ा सा ज़्यादा कर लेना है और यहाँ पे आपको इसको ऐड कर देना है। उसके बाद इस टेक्स्ट लेयर को कॉपी करने के लिए इस कॉपी ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसका एक डुप्लीकेट बन के रेडी हो जाएगा। सिंपली इस पर दो बार क्लिक कर देना आपको और इस टेक्स्ट को हटा लेना है और जो लिखना चाहते हो उसको लिख लेना है आपको। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना आपको। तो यहाँ पे आपको ग्रेडियंट का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपका पसंदीदा ग्रेडियंट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टॉक ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे आपको व्हाइट कलर को सिलेक्ट कर लेना है और स्टॉक को थोड़ा सा कम कर लेना है कुछ इस टाइप से। उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी इमोजीज को ऐड कर लेना है, तो सिंपली उसके लिए आपको स्टिकर ऑप्शन पे जाना होगा और यहाँ पे आपको अपना पसंदीदा इमोजीज को ऐड कर लेना है। उसका इसका साइज को आपको थोड़ा सा छोटा करके यहाँ पे आपको ऐड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको राइट साइड में टूल ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको जाना होगा एडजस्टमेंट पे। तो यहाँ पे आपको सेचुरेशन को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से जाकर आपको सेचुरेशन को थोड़ा सा ज़्यादा कर लेना है और बैकग्राउंड का कलर चेंज करने के लिए आपको ह्यू को एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको thumbnails को सेव करने के लिए इस एरो ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रोजेक्ट को सेव करने के लिए इस सेव प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको सेव इमेज पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको क्वालिटी में जाना है और यहाँ पे आपको हंड्रेड कर देना है और यहाँ पे आपको क्वालिटी को हंड्रेड करके सेव पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इतना ही था वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड पे नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके आपको ऑल कर देना है। तो मिलते हैं और एक न्यू एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।